Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
कुछ बहुत ही amazing kitchen hacks, home hacks, recipes, साथ ही वेस्ट कार्डबोर्ड का यूज़ करके DIY करेंगे, एक कोस्टर बनाएंगे। तो ओवरऑल इस वीडियो में काफ़ी सारी चीज़ें होने वाली हैं और उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आता है वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। ये क्लिप आपको याद होगी, लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर की थी और यहाँ पर मैंने पानी में डाले थे कुछ फ्लावर्स और घर में अच्छी सी खुशबू रहे उसके लिए आप इसमें एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं। ये देखने में भी अच्छे लगेंगे, साथ ही पूरा घर भी आपका महकता रहेगा। तो आप ये सिंपल सी टिप ट्राई कर सकते हैं अपने घर को रिफ़्रेश और न्यू लुक देने के लिए। गर्मियां हैं और गर्मियों में हम नारियल पानी तो सभी पीते हैं, बट आपके साथ में एक सिंपल सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि है नारियल मिल्कशेक की। और ये बहुत ही सिंपल है। इसमें हमें ज़रूरत पड़ेगी नारियल का जो फ्रेश वाटर होता है उसकी, और साथ ही कई बार मलाई वाला नारियल आ जाता है तो जो फ्रेश मलाई होती है नारियल की उसका हम यूज़ करेंगे। दोनों चीज़ों को हम ब्लेंडिंग जार में ले लेंगे और इसके बाद इसको अच्छे से चर्न कर लेंगे जब तक ये स्मूथ सा टेक्सचर नहीं आ जाता। इसमें आप थोड़ा सा मीठा भी डाल सकते हैं, बट अगर नारियल पानी मीठा है तो ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये देखिए हमारा टेस्टी सा ये ड्रिंक बनकर रेडी है। काफ़ी रिफ़्रेशिंग है, अलग सा टेस्ट है, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नेक्स्ट रेसिपी एक चटनी की है। गर्मियों में हम सिंपल सा खाना पसंद करते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं होता। इसके साथ अगर एक यमी सी चटनी हो तो टेस्ट दुगना हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, उसमें ऐड किया है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, साथ ही हम थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे और इसमें अब हम ऐड करेंगे जीरा। ये दोनों चीज़ें अच्छे से क्रैकल हो जाएं, ब्राउन हो जाएं, उसके बाद हम इसमें एक चॉप किया हुआ अनियन डालेंगे, चार से पाँच मिर्चें और इसी तरह से लहसुन हम ऐड करेंगे। तो लहसुन का इसमें टेस्ट प्रोमिनेंट रहता है तो लहसुन की क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी। इनको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको आप मोटर और पिस्टल पे ग्राइंड कर सकते हैं, थोड़ा सा नमक डाल के। मैं यहाँ पर चॉपर का यूज़ कर रही हूँ। इसको कोर्स ही ग्राइंड करना है। इस तरह से ये थेचा टाइप बनता है और बहुत ही अमेजिंग लगता है। आप इसको दाल चावल के साथ खाएं, खिचड़ी के साथ खाएं, कर्ड राइस के साथ खाएं। मैंने यहाँ पे सर्व किया है, ये एक पहाड़ी रेसिपी है जिसको बानियार्ड मिलेट के साथ बनाते हैं, तो उसके साथ मैंने इसे सर्व किया है। ये कर्ड राइस जैसा ही टेस्ट देता है।
नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बेडशीट को फोल्ड करने का एक नया तरीका। बेडशीट को फोल्ड करने के मैंने आपको काफ़ी सारे तरीके ऑलरेडी अपने वीडियोस में शेयर किए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे से मेरे लिए तो काम कर रहे हैं, बट एक नया तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। ये तो तरीका है, इस तरह से मैं पहले बेडशीट फोल्ड करती थी, बट अब जो नया तरीका मैंने सीखा है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उसके लिए हमें क्या करना है, हमें बेडशीट को इस तरह से, पहले मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, उसको चार फोल्ड में आपको करना है पहले। ये देखिए इस तरह से ये फोर फोल्ड में जब आ जाए उसके बाद आपको करना है ऊपर से थोड़ा सा पोर्शन पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे फोल्ड कर दिया है। तो इतना आपको फोल्ड करना है जिससे एक पॉकेट टाइप बन जाए। ये देखिए पीछे इस तरह से मैंने किया, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, जितनी चौड़ाई में आप रखना चाहते हैं अपने फोल्ड को बस उतना ही करना है। अब आ जाते हैं साइड पोर्शन की तरफ, तो दोनों तरफ से बराबर फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये हो गया है। तो जब हम इसको इस तरह से पलटेंगे ना तो आपको पॉकेट नज़र आएगी, बट अभी हमें वो नहीं करना है। अभी हमें नीचे की तरफ से भी इसे फोल्ड करना है। तो नीचे की तरफ से भी इसमें दो फोल्ड आने वाले हैं, तो इतनी चौड़ाई इसकी रहेगी ताकि ये सिमेट्री रहे चारों तरफ से। अभी देखिए यहाँ पर बन गई है ये पॉकेट। इसमें आप पिलो कवर तो रख ही सकते हैं, साथ ही अगर आप अपना सेट बना के कुशन कवर भी साथ में रखते हैं तो वो भी आप यहाँ पे रख सकते हैं। अगर आपको छोटा फोल्ड करना है तो एक और फोल्ड लगा सकते हैं, बट मैं इस तरह से चौड़ा ही रखती हूँ। इस तरह से कुशन कवर या पिलो कवर अपनी जगह पर रहते हैं, इधर उधर घूमते नहीं हैं। अब आ जाती है कुछ DIY की बारी। तो यहाँ पर ये बॉक्स आप देख रहे हैं, इसके ऊपर इस तरह से ये फ्लैप दिया हुआ है और इसमें लिखा हुआ भी है कि आप इस बॉक्स को ऐसे ही नहीं फेंकें, इससे आप एक टिश्यू पेपर बॉक्स बना सकते हैं। तो ये इसकी मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी। इस तरह से कट करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता जब हम खुद से बनाते हैं। इसमें ऑलरेडी ये पोर्शन दिया हुआ था, बस इसको हटाना था और ये टिश्यू बॉक्स की तरह हमारा रेडी हो गया है। बट इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करने के लिए मैं इसके ऊपर इस तरह से ये कवर लगाने वाली हूँ। जो ये फ्लोरल प्रिंट वाली शीट मेरे पास थी, ये स्टिकी शीट है तो बहुत ही ईजीली लग जाती है। तो इसको मैंने अच्छे से मेज़र कर लिया और फिर इसके ऊपर हम कवर कर देंगे। चारों तरफ से अच्छे से स्टिकी पेपर से कवर करने के बाद ऊपर जो होल था वो क्लोज हो गया था, तो उसे भी कैंची से इस तरह से शेप दे देंगे और ये हमारा no cost DIY tissue holder बनकर रेडी है। बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में और कोई कहेगा नहीं इसे आपने खुद से बनाया है। इसके अंदर जो शीट होती है उसको भी आप ऐसे फेंके नहीं, काफ़ी अच्छी और थिक होती है शीट और ग्लॉसी होती है, तो इसको एज अ ड्रॉर लाइनर भी हम यूज़ कर सकते हैं।
एक और इस तरह का कार्डबोर्ड बॉक्स मेरे पास है जिसे मैं किचन के लिए एक Organizer बना रही हूँ। इसको भी मैं सेम शीट के साथ ही कवर कर दूँगी। तो यहाँ पर बस चारों तरफ से आप अच्छे से इसको मेज़र कर लें, उसके बाद इसको कवर करना काफ़ी इजी हो जाता है। और ये काफ़ी सस्ती आती है ये शीट, मैंने आपके साथ पहले भी इसका यूज़ बताया है और अभी भी आप देख सकते हैं ये शीट मेरे पास काफ़ी सारी बची हुई है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे कवर कर दिया है और ऊपर से हल्का सा कट लगा देंगे ताकि इसको ऊपर से फोल्ड करना ईजी रहे। ये देखिए इस तरह से कट लगा के इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। इसमें ग्लू लगा होता है अंदर से, तो आपको बहुत ज़्यादा इसको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको अच्छे से प्रेस करना है। और इससे एयर बबल भी बहुत ईजीली निकल जाते हैं, बहुत ज़्यादा एयर बबल आपको नहीं नज़र आएंगे। जस्ट प्रेस करना है और एकदम सेट हो जाता है पेपर। तो ये देखिए इस तरह से ये बनकर रेडी है। इसमें मैं किचन के टॉवल रखने वाली हूँ, तो मैं क्लिप आगे आपके साथ शेयर कर दूँगी। तो इस तरह से देखिए आपको ये DIY कैसे लगे मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर कार्डबोर्ड के दो राउंडल्स हैं मेरे पास जो कि पैकेजिंग में आए थे और इन्हें देखते ही मुझे लगा कि इससे कुछ तो बनाना चाहिए। तो यहाँ पर ये जूट रोप है, इसकी हेल्प से हम बनाएंगे एक कोस्टर। तो ये किचन के लिए मैं बना रही हूँ ताकि इसके ऊपर कोई हॉट पॉट हम रख पाएँ। तो यहाँ पर हम छोटे-छोटे साइज़ के ये थ्रेड काट लेंगे जूट के इस तरह से। तो ये हमें काफ़ी सारे चाहिए क्योंकि इससे हम बनाने वाले हैं इसकी बाहर की झालर से। तो झालर बनाने के लिए ये काफ़ी सारे मुझे चाहिए, तो सेम साइज़ में मैं इनको कट कर लूँगी। उसके बाद इनको एक जो हमारे पास राउंडल है उसके ऊपर इस तरह से ग्लू की हेल्प से हमें स्टिक करना है और इसी तरह से पूरा हमें ये कवर करना है। तो पहले ये कर लेती हूँ, फिर आगे का आपको प्रोसेस बताती हूँ। इन थ्रेड को पहले मैंने ग्लू से ट्राई किया बट ये हो नहीं रहे थे, तो मैंने यहाँ पे टेप का यूज़ किया है और फिर ऊपर से दूसरा जो राउंडल था उसे भी मैंने चिपका दिया है। सूखने के बाद यहाँ पर जो बाकी का मेरे पास जूट रोप है उससे इस तरह से राउंड राउंड करके इसके ऊपर पूरा कवर कर देंगे। तो यहाँ पर फेविकॉल की मैंने हेल्प ली है और ये देखिए इस तरह से इसे पूरा कवर कर दिया है। इसके बाद जो साइड से आपको थ्रेड दिख रहे हैं ना, जो झालर बनानी थी, उसके लिए यहाँ पर जो ये जूट रोप था इसको ओपन करेंगे क्योंकि ये काफ़ी डेंसली टाइट रहता है। इस तरह से तीन थ्रेड होते हैं इसमें, इनको अच्छे से रोल किया होता है तो इस तरह से ये मोटा सा थ्रेड बनता है। इनको हमें ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद ये देखिए खुली खुली सी हो गई है ये झालर। इसके बाद अभी ये थोड़ी सी अनइवन लग रही है तो एक कोम लेंगे और इसको अच्छे से कोम कर लेंगे। कोम करने के बाद आप देखेंगे कि ये काफ़ी फैली फैली सी भी लगेगी और थोड़ी सी पतली हो जाएगी तो देखने में अच्छी लगेगी। इस तरह से जो इसमें मोटे मोटे थ्रेड हैं वो भी निकल आएँगे। तो इस तरह से देखिए मैंने कर लिया है। इसके बाद ये थोड़े बहुत थ्रेड आपको ऊपर नीचे लगेंगे, इनको भी हम बराबर करना है। तो कैंची की हेल्प से इनको भी हम ट्रिम कर लेंगे। तो जब तक आपको जितनी लंबी या छोटी रखनी है उस हिसाब से आप इनको कर सकते हैं। तो बीच में एक देखिए निकल गया था थ्रेड, उसको भी मैंने चिपका दिया है और अब इनको कैंची की हेल्प से मैं ट्रिम कर रही हूँ। थोड़ा सा स्मूथ सा लुक आना चाहिए इसका, इस तरह से इसको कर लेंगे। तो ये देखिए इसको मैं ट्रिम करने के बाद आपको दिखाती हूँ ये किस तरह का लग रहा है। ये कोस्टर वैसे तो बनकर रेडी है, ये देखिए इस तरह से, बट इसके ऊपर मैं ब्लैक स्केच पेन से कर रही हूँ, ब्लैक मार्कर है एक्चुअली इसके ऊपर कोई रैंडम सा आप पैटर्न बना ले, फ्लावर बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये ट्रायंगल बनाए छोटे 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 से लेके बड़े की तरफ मैंने इनको किया है। अब इनको बनाने के बाद इस तरह से फिल कर लेंगे और ये बहुत ही अच्छा सा डिज़ाइन हमारा बन जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा कोस्टर बन के रेडी है। किचन में या डाइनिंग टेबल के ऊपर आप इसे रख सकते हैं। इसके ऊपर आप आराम से हॉट पॉट रख सकते हैं। काफ़ी सुंदर लगा ये बनने के बाद में। इसके ऊपर इस तरह से देखिए मैं बोल रख के आपको दिखा रही हूँ, अभी ये खाली ही है, बट किचन स्लैब या डाइनिंग टेबल के ऊपर गर्म पॉट को रखने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। देखने में भी सुंदर है, नो कॉस्ट है तो कोई खर्चा नहीं है। बिना खर्चे के इतना सुंदर सा ये कोस्टर हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। तो ये था आज का सिंपल सा वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ रेसिपी, डीआईवाई और कुछ हैक शेयर किए। उम्मीद करती हूँ इनमें से कोई ना कोई तो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। कौन सा हैक आपको पसंद आया या डीआईवाई कौन सा आप ट्राई करना चाहेंगे मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.